वेल बच्चों, अगर आप neet 24 की तैयारी कर रहे हैं ना, आप लोग के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर आ रही है। ये एनएमसी ने कंफर्म कर दिया है कि neet 24 में ना Common Counselling होने वाला है। अब ये बात मैं कैसे कह रहा हूं, तो एनएमसी का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहां पे एक नया सर्कुलर आता है। इस वीडियो को एंड तक देखना, तब आपको ये समझ में आएगी Common Counselling क्या होता है और ये सर्कुलर ने क्या समझाया है हमें। देखिए, आपको अप टू डेट रहना बहुत ही जरूरी है जब आप प्रिपरेशन कर रहे हो। तैयारी के साथ क्या-क्या चेंजेस चल रहे हैं एग्जामिनेशन बोर्ड के अंदर, उन सभी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं जी। तो 8 तारीख को है ना एक मीटिंग हुआ था एनएमसी का, और उस मीटिंग का ना जो कोर ऑब्जेक्टिव रखा गया था वो ये रखा गया था focused on enhancing the medical education counselling process at the national level. इसका मेन सब्जेक्ट ही था कि नेशनल लेवल पे ना काउंसलिंग के प्रोसेस को ना ये एनहांस किया जाए, स्मूथ किया जाए। और इस मीटिंग को किसने संबोधित किया है, तो बड़े गौर से देखना, डॉक्टर अतुल गोयल सर। अब इनका एक बहुत ही की रोल था, क्या था उसके बारे में भी अपन आगे बात करने वाले हैं जी, ठीक है। अच्छा, dedication to streamlining the and optimising the counselling procedures within the field of the medical education across the nation. इस मीटिंग में यह बताया गया कि हम कैसे कैसे काउंसलिंग के प्रोसेस को आसान करने वाले हैं और Common Counselling का कॉन्सेप्ट रखा गया था। अब देखो जी, अब आगे उन्होंने क्या बोला है, our mission at the NMC is to raise the standard of medical education in the India and transparent and smooth counselling process adds to that goal. हमारा मेन ऑब्जेक्टिव है कि ट्रांसपेरेंसी रखें और जो काउंसलिंग का प्रोसेस है ना उसको बहुत ही आसान किया जाए। अब डॉक्टर अतुल गोयल सर ने इसको रिप्रेजेंट किया है। अब थोड़ा सा इसके बारे में अपन डिस्कस करेंगे। ये पूरा जो पीडीएफ है ये 8 तारीख को मीटिंग हुआ था और ये एनएमसी के ऑफिशियल वेबसाइट पे आप लोग पढ़ सकते हैं। अब अतुल गोयल सर ने ही कितने तारीख को, अगर आप देखोगे तो 14 जून 2023 को, 14 जून इसी के सिक्स मंथ के अंदर इन्होंने एक प्रपोजल रखा था Common Counselling का, और इन्होंने बहुत सारे स्टेट गवर्नमेंट को ना एक लेटर भेजा था कि हम ना कुछ Common Counselling के बारे में सोच रहे हैं, और इन्होंने पूरा ड्राफ्ट रेडी कर लिया था, 23 के अंदर इनको अप्लाई करना था, बट कुछ स्टेट ने इनको परमिशन नहीं दिया और एनएमसी भी तैयार नहीं थी। बट 24 के अंदर एनएमसी पूरी तैयार है कि भाई हम Common Counselling करवाएंगे। अब Common Counselling में ना तीन चीज आता है। सबसे पहली बात साइमल्टेनियस काउंसलिंग। अब साइमल्टेनियस काउंसलिंग, एक एक वर्ड को ना ध्यान से सुनना। साइमल्टेनियस काउंसलिंग का मतलब ये होता है कि अभी क्या हुआ 23 के अंदर एमसीसी ऑल इंडिया कोटा पर अलग लेवल से अपना काउंसलिंग करवाया और स्टेट कोटा ने अपना अलग लेवल पे काउंसलिंग करवाया। जब साइमल्टेनियस काउंसलिंग होगा ना तो एक ही प्लेटफॉर्म से आप लोग स्टेट के लिए भी कॉलेज के लिए अप्लाई करेंगे और आपका ऑल इंडिया कोटा में भी आप लोग अप्लाई करोगे, साइमल्टेनियस काउंसलिंग। अब इससे फायदा क्या होगा ना कि अगर आप एमसीसी में बैठते हो तो आपने वहां पर अलग से फीस भरा, स्टेट में बैठ रहे हो तो आपने अलग से फीस भर रहे हो। यहां पर आसान क्या हो गया कि एक ही जगह तुम फीस भरो और तुम दोनों जगह तुम यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ था कि ऑल इंडिया And the state counselling process to happen simultaneously. एक ही साथ में रिजल्ट आएगा और कॉलेज को अलॉट किया जाएगा। Unlike earlier year when they happened sequentially one after the another. This is a propose so that the candidate can take informed decision for selection of the number of seats. Whether कि हमें ऑल इंडिया सीट में बैठना है या स्टेट के अंदर बैठना है जी, एक पहला। दूसरा है आपका डायनामिक काउंसलिंग। अब डायनामिक काउंसलिंग क्या होता है? फॉर एग्जांपल समझो आपको फर्स्ट लिस्ट में कॉलेज अलॉट हो गया, तो आपको फिजिकली सारे डॉक्यूमेंट्स जाके वहां पे देने पड़ते थे और आपको अपना एडमिशन लॉक करना पड़ता था। और फिर आप तुम सेकंड राउंड में बैठ रहे हो अपग्रेडेशन के लिए, तुम रिटेंशन फॉर्म नहीं भरे हो, फिर तुम क्या करोगे, सेकंड लिस्ट में तुमको कोई दूसरा कॉलेज मिल गया, तुम भागे भागे जाओगे, वहां से उठाओगे डॉक्यूमेंट, फिर यहां पे डालोगे। अब प्रॉब्लम यहाँ पे कैसे होता था ना कि किसी बच्चे को ऑल इंडिया कोटा में सीट मिल गया, समझो बच्चा बिहार का है, उसको सीट मिल गया कर्नाटक में, वो जाया वहां पे फिजिकली ट्रैवल किया, डॉक्यूमेंट सबमिट किया, फिर वो बिहार के भी स्टेट काउंसलिंग में बैठा हुआ है, फिर उसको बिहार का भी कोई मेडिकल कॉलेज मिल गया, अब वो भागे भागे क्या करे, कर्नाटक जाएगा, वहां से डॉक्यूमेंट लेगा, फिर वो आएगा बिहार में जो कॉलेज अलॉट हुआ है उसके अंदर वो डॉक्यूमेंट सबमिट करेगा। तो बहुत ही प्रॉब्लम हो रहा था। तो डायनामिक काउंसलिंग से क्या हो गया ना कि जो कैंडिडेट ना वो वर्चुअली ज्वाइन करेंगे। देखो लिखा है ना कि the candidate can join virtually and surrender resign virtually, है ना। अच्छा, कब तक? Candidate has to join the physical from the third round onwards. Third round से आपको फिजिकली जाना पड़ेगा, या तो आप लोग फर्स्ट और सेकंड राउंड में आप लोग वर्चुअली क्या कर सकते हो जी, ले सकते हो और उसको सरेंडर कर सकते हो। कितना बढ़िया कंसेप्ट इसको लाया गया। उसके बाद जो अपग्रेडेशन है तुम्हारा सीट का shall takes place until the last round. अभी के समय क्या होता था जी कि सेकंड राउंड के बाद ना आप लोग सीट को अपग्रेड नहीं कर पाते थे, लेकिन डायनामिक काउंसलिंग के बाद जब ये कंसेप्ट आएगा तो आप लोग लास्ट राउंड तक अपने सीट को अपडेट कर पाओगे, अपग्रेड कर पाओगे। थर्ड क्या है जी, common counselling for the private college. ये क्या है, देखिए फॉर एग्जांपल पहले क्या था कि अगर आपको प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना है तो आप लोग हर एक कॉलेज में अलग अलग से आप लोग उनका फीस भरते थे और वहां पे रजिस्ट्रेशन करवाते थे। अब यहाँ पे जब Common Counselling होगा ना तो एक ही अथॉरिटी होगी, एक ही जगह पैसा भरोगे और वो सारे कॉलेज में अपने बिहाफ पे अप्लाई करवा देगी। जिस कॉलेज में तुमको सीट लगेगा तुम वहां पे जाके डोनेशन भरोगे और अपना एडमिशन तुम लॉक करवाओगे, है ना। मतलब फॉर एक एग्जांपल समझते हैं, किसी बच्चे को एडमिशन लेना प्राइवेट में तो उसने डीवाई पाटिल में एक्स वाई अमाउंट भर दिया, दूसरे डी यूनिवर्सिटी में एक्स वाई अमाउंट भर दिया। अब उसको कौन सा सीट मिला, समझो कि उसको ये डीवाई पाटिल वाला मिला, तो उसमें और वो फीस भर के क्या करेगा, अपना एडमिशन पूरा करवाएगा और यहां से वो पैसा ले लेगा। तो वो दो जगह पर उसको पैसा देना पड़ रहा है। लेकिन जब प्राइवेट कॉलेज के लिए जब Common Counselling आ जाएगा तो एक ही बॉडी को वो पैसा दे देगा और वही बॉडी इस दोनों कॉलेज में आपके अप्लाई कर देगी अपने बिहाफ पर। देखो वही बोला गया, proposal of common counselling for all the private colleges seat in the open category. अब ओपन कैटेगरी का मतलब क्या होता है, वो बच्चे जिनका स्टेट डोमिसाइल नहीं है, उनका डोमिसाइल रिक्वायर्ड नहीं है। Across the country under the state, the states are requested to identify such seats. बोला गया स्टेट को कि ऐसे सीट्स को आइडेंटिफाई करके एमसीसी तक आप लोग इस बात को बताइए। अच्छा, इसके बाद एक और एक बहुत, ये तो तुम्हारा नीट 23 के अंदर भी देखने को मिला है। Okay, online uploading of documents. देखो अब एमसीसी क्या कर रही है ना, सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करवाएगा मेडिकल कॉलेज के लिए। अब पहले क्या होता था कि आपने फॉर्म भर दिया, आपको फिजिकली जाके ना पूरा वेरीफाई करवाना पड़ता था अपने आप को, लेकिन अभी आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना पड़ेगा। क्या कि आप लोग ऑनलाइन ही अपने आप को वेरीफाई करवा सकते हो। एमसीसी सारे गवर्नमेंट जो भी कॉलेज पार्टिसिपेट कर रही है उनको एक सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करवा देगा। देखो MCC to provide a software to the participating institute where a candidates will upload the scanned copies of their certificate and nodal officer will check the certificate online. Thus candidate can report online. इससे आप लोग ऑनलाइन ही रिपोर्ट कर सकते हो और ऑनलाइन ही आप लोग उसको सरेंडर भी कर सकते हो, रिजाइन भी कर सकते हो। अच्छा, उसके बाद क्या, अब single choice filling at the beginning only. अब पहले क्या था ना कि आपका राउंड वन हो गया, आप लोग वापस से चॉइसिंग करोगे। अब ऐसा नहीं होगा, आप एक ही बार तुम कर लो और वो धीरे धीरे आपका ऊपर आते हुए चले जाएगा जी, ठीक है। ये तुम्हारा single choice filling at the beginning वाला कंसेप्ट भी आया था जी। अब देखो सिक्स्थ बात क्या बोला गया था कि no new seats will be added, will be taken up by the MCC. अच्छा, जैसे काउंसलिंग शुरू हो जाएगा ना तो बहुत बार ऐसा होता है ना कि भाई काउंसलिंग शुरू हो गया, किसी मेडिकल कॉलेज को परमिशन मिल गया तो वो पार्टिसिपेट करेगा, बट अब जब Common Counselling आएगा ना तो ऐसा नहीं होगा, सीट के नंबर इंटैक्ट होंगे और उसी सीट पर तुम्हारा एडमिशन करवाया जाएगा। इससे फायदा क्या होता है ना कि अब जैसे कि अभी का तुम एग्जांपल देख लो, स्पेशल स्टे वैकेंसी राउंड इनको लाना पड़ा, सीट्स कुछ कॉलेज को रिसेंटली परमिशन मिले, अब वो उतर गए काउंसलिंग के अंदर, तो वो ना हो जिसके जिससे क्या होता है कि बहुत ज्यादा एमसीसी को भी ना प्रॉब्लम हो जाता है इसके लिए जी। तो ये प्रपोजल है ना उन्होंने रखा हुआ था, ये प्रपोजल किसने रखा था जी, अतुल गोयल सर ने रखा था। अगर तुम देखोगे यहाँ पे डॉक्टर अतुल गोयल सर उन्होंने रखा था, और यही आठ तारीख को है ना एमसीसी के अंदर काउंसलिंग प्रोसेस को स्मूथ करने के लिए बात इन्होंने कर दिया है। तो अभी क्या है, नवंबर का महीना है, इनके पास समय है, पूरा इंप्लीमेंटेशन कर सकते हैं लोग। और एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर है, उसके बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में बात करने वाला हूं। आपकी जो बॉडी, कंडक्टिंग बॉडी है ना, वो एनटीए इस साल नहीं होगी, है ना। इसके ऊपर थोड़ा सा फाइनल रिसोर्सेज से अगर कंफर्मेशन आ जाती है, एक नई स्टेट बॉडी बनाई गई है आ, सेंटर की तरफ से, जो कि आपका नीट का एग्जाम कंडक्ट करवाएगी। जो नीट एसएस, नीट पीजी का एग्जाम कंडक्ट कराती है, वही neet ug भी कंडक्ट कराएगी। इसके बारे में डिटेल में हम किसी और वीडियो में बात करेंगे, ठीक है। तो इसमें अगर किसी को डाउट रहेगा do let us know in the comment section. ये पूरा आर्टिकल है ना आपको आ, आ, उनके एमसीसी के वेबसाइट पर मिल जाएगा जी, ठीक है। तो I hope कि अगर ये आ जाएगा तो आपका समय बचेगा, आपका पैसा बचेगा, है ना, जो केओस क्रिएट होता है वो सब कुछ आप लोगों का बच जाएगा जी, ठीक है। अच्छा, एक और एक बहुत बड़ी खबर है मुन्ना, क्या कि चौदह तारीख से फ्रॉम द फोर्टीन ऑनवर्ड्स हम लोग दस दिन का टेन डे चैलेंज कर रहे हैं। हम लोग जैसे कि बायोलॉजी में दस यूनिट है, डेली हम लोग एक यूनिट सुबह दस बजे अनअकैडमी के फ्री स्पेशल क्लास जो कि पोल बेस्ड होता है वहां पे करने वाले हैं। दो सौ क्वेश्चन एक क्लास में होगा, इसका मतलब दस दिनों में दो हज़ार क्वेश्चंस करने वाले। लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, एनरोल कर लो, फ्री है, एक रुपया भी आपको नहीं देना है जी, ठीक है। आ जाओ जी। उसके बाद मुन्ना क्या है जी, अनअकैडमी पर 50% ऑफ को है ना एक्सटेंड किया गया है, कब तक? 14 नवंबर तक, है ना। पचास परसेंट आपको अनअकैडमी प्लस और आइकॉनिक पर आपको ऑफ मिलेगा जी। और जो फर्स्ट हंड्रेड लर्नर्स होंगे उनको फिजिकल बुक्स प्रोवाइड करवाए जाएंगे, ठीक है। अच्छा, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, कुछ भी latest update आएगा सबसे पहले आपको इसी चैनल पर मिल जाएगा। मिलता है आपको अगले वीडियोस में, अभी के लिए बस इतना ही गाइस, थैंक यू, जय हिंद, बाय बाय।